Hello guys this is Ashish Mishra के मैं अपना channel your Medicos Library. So guys इसमें हम सर्जरी के बर्न टॉपिक में हैं और इस वीडियो में हम उसके पार्ट टू को कंटिन्यू करते हैं और इस वीडियो में हम बर्न डिजीज़ और उसके ट्रीटमेंट के बारे में बताते हैं। सो गाइस प्रीवियस वीडियो में मैं बता चुका हूँ बर्न का मतलब क्या होता है। बर्न का मतलब सिंपल सा मतलब ये होता है कि ये एक तरीके का टिश्यू डैमेज हो जाता है due to the exposure of the thermal electrical chemical और रेडिएशन के कॉन्टैक्ट में आने से। ये सब चीज़ें होती हैं जो डैमेज करता है टिश्यू को। So let's begin guys so guys burn disease burn disease का सिंपल सा मतलब ये होता है कि जो स्किन या अंडरलाइन टिश्यू जो डैमेज हो जाती है due to the thermal contact में आने से तो उसके बाद हमारे बॉडी में क्या क्या रिएक्शन होते हैं, हमारे बॉडी में जो इंटरनल ऑर्गन होते हैं वो कैसे डिसफंक्शन मतलब फंक्शन प्रॉपर नहीं करते हैं, उसके बारे में बताया गया है। और उसके बाद उसके हिसाब से वो अलग अलग तरीके के सिम्टम्स शो करते हैं। अब इसमें सिंपल सा ये बताया गया है कि बर्न डिजीज़ मेनली तब चालू होता है जब जो सुपरफिशियल डैमेज हो जाता है, जो सुपरफिशियल पार्ट होता है बॉडी का, वो डैमेज होता है अप्रॉक्स फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट और जो डीप डैमेज हो जाता है due to the deep burn वो मोर देन टेन परसेंट होता है। इसके हिसाब से हम आइडेंटिफाई कर पाते हैं। और गाइज इसमें एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि जो क्रिटिकल कंडीशन आती है वो मेनली होता है जो वन डिग्री बर्न होता है वो हंड्रेड परसेंट हो जाता है और जो टू और थ्री डिग्री बर्न दिखाते हैं वो कम से कम थर्टी परसेंट होनी चाहिए। और जो लाइफ थ्रेटनिंग बर्न होती है वो मेनली थ्री और फोर डिग्री होती है। ये मैं प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ कि कितने डिग्री होती हैं और उस डिग्री में क्या क्या चेंजेस होते हैं हमारे बॉडी में। तो आप प्रीवियस वीडियो में देख सकते हैं, मैंने लिंक ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और इसमें ना कुछ चार पीरियड होते हैं जो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है बर्न डिजीज़ में। पहला है बर्न शॉक, दूसरा है एक्यूट टॉक्सीमिया, तीसरा है सेप्टिको टॉक्सीमिया और चौथा है रिकॉन्वलेसेंस। ये चारों पीरियड एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं और इसको समझना बहुत ज़रूरी है। पहला आता है बर्न शॉक। बर्न शॉक मतलब होता है कि जब बर्न हो चुका है, जब टिश्यू डैमेज हो चुकी है due to the thermal contact में आने से, तो उसके बाद से एक से तीन दिन तक ये प्रोसेस चालू होता है, ये बर्न शॉक प्रोसेस चालू होता है। और इस चीज़ में मेनली जो नर्व रिसेप्टर होते हैं वो प्रॉपरली अफेक्ट हो जाते हैं। और इसमें हमें कुछ क्लिनिकल पिक्चर देखने मिलते हैं आफ्टर ऑल दिस. पहला होता है पेशेंट एक्साइटेड फॉर्म में हो जाता है, मतलब कि जो इरेडिएशन होती है, जो थर्मल डैमेज हो जाती है, उनके कारण पेशेंट एनजाइटी में रहता है। दूसरा होता है कि जो हाइपोवोलेमिक कंडीशन आ जाता है, स्किन पेलर हो जाता है, थर्स्ट हो जाते हैं, थर्स्ट फील होता है, यूरिन एक्सक्रीशन कम हो जाता है, नौशिया फीलिंग आने लगती है और पेशेंट एकदम बहुत ही लेथर्जी फील करता है।
अब आते हैं एक्यूट टॉक्सीमिया। एक्यूट टॉक्सीमिया इसका सेकेंड पार्ट है। ये पीरियड चालू होता है दो से तीन दिन आफ्टर the shock और ये मेनली होता है एक से दो हफ्ते तक कंटिन्यू रहता है। और ये पीरियड में एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है, जो इसका क्लिनिकल पिक्चर है वो भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट शो करता है। मेनली बहुत से फीवर, टेकेडिया और हाइपो और डिस्प्रोटीनीमिया कंडीशन देखने मिलती है। आप देख सकते हैं इसमें एनीमिया कंडीशन देखने मिलती है और लीवर और किडनी फंक्शन डैमेज हो जाते हैं। अब सेप्टिकोटॉक्सीमिया थर्ड पीरियड यही होता है सेप्टिकोटॉक्सीमिया। इसका मतलब सिंपल सा मतलब होता है कि सेप्सिस, ये इन्फेक्शन हो जाता है मेनली और ये डेवलप होता है टू से three week after the burn disease, simple सा यही होता है। और इस कंडीशन में आप देख सकते हैं कि बहुत सारे जो पुरुलेंट पस कॉज होते हैं उससे इन्फेक्शन होता है और निमोनिया, ब्लेड सोर, सेप्सिस आप देख सकते हैं। और क्लिनिकल पिक्चर आप देख सकते हैं कि बर्न एक्सॉशन होता है, बॉडी मास कम हो जाती है, जो स्किन होती है वो ड्राई और पेल हो जाती है और मसल एट्रोफी हो जाती है, मसल डिस्ट्रॉय होने लगते हैं, बेड सोर भी होता है और कॉन्ट्रैक्चर ऑफ दी जॉइंट्स, ये भी चीज़ें आती हैं। अब आते हैं रिकन्वल्यूशन। ये फोर्थ पीरियड होता है और इसमें ये डिपेंड होता है, ये पीरियड ऑनसेट तब होता है, डिपेंड ये होता है कि जो बर्न हुआ है वो कितना डीप है और कितना ड्यूरेशन है मेनली स्टेज थ्री। और इसमें जो साइन और सिम्टम हमें देखने मिलते हैं वो है पेशेंट धीरे धीरे ऐसा लगता है कि इम्प्रूव हो रहा है, एपेटाइट अपीयर हो रहा है, बॉडी वेट बढ़ रही है और बॉडी टेम्परेचर और लैब पैरामीटर नॉर्मलाइज हो रहे हैं। तो ये एक तरीके का रिकवरी टाइप का फेज होता है लेटर ऑन। अब आते हैं फर्स्ट एड। जो बर्न के जो फर्स्ट एड होते हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट पहला यही होता है कि आप पहले जो थर्मल एजेंट है उसको एलिमिनेट करिए। दूसरा होता है कि जो कूलिंग एजेंट यूज़ करिए उस जगह पर जहाँ बर्न हुआ है। तीसरा होता है कि कुछ एसेप्टिक ड्रेसिंग प्रोवाइड करवाइए। और चौथा होता है एंटीबायोटिको थेरेपिया देना। अब आता है लोकल ट्रीटमेंट ऑफ बर्न। इसमें मेनली दो मेथड यूज़ होते हैं, ओपन और क्लोज। एक एक को बारी बारी से देखते हैं क्या होता है ये। ओपन मेथड का मतलब सिंपल सा होता है कि एक तरीके का जहाँ बर्न हुआ है उसमें बहुत सारे डैमेज आने लगते हैं और लेटर ऑन उस पोजीशन को हमें ड्रेसिंग करना बहुत ज़रूरी होता है with the help of cotton, और कॉटन को मॉइस्ट किया जाता है point two five percent solution of ammonia, three to four percent solution of boric acid, later on alcohol treatment भी दे सकते हैं इसको। और इसका प्रॉपरली ट्रीटमेंट बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि जो फॉरेन बॉडीज़ हैं वो आके एक्यूमुलेट हो जाते हैं और उससे डैमेज बढ़ सकता है, नेक्रोसिस भी हो सकता है, तो इसलिए उसको निकलना बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद उसको बैंडेज करके लेटर ऑन उसका ड्रेसिंग प्रॉपरली करते रहना चाहिए। और इम्पॉर्टेंट ये भी चीज़ है कि जो एप्लीकेशन होता है मेनली ये कहाँ कहाँ यूज़ होता है, फेस, जेनिटल और क्रॉचेस एरिया में।
अब आते हैं क्लोज मेथड। क्लोज मेथड में सिंपल सा मतलब होता है कि हमें मेडिकेशन प्रोवाइड करते हैं और लेटर ऑन उसमें ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड करते हैं और insulation of the annual surface, जहाँ डैमेज हुआ है उसको कवर अप करके उसको टाइम देते हैं ताकि वो ठीक हो जाए थ्रू मेडिकेशन। और इसका एप्लीकेशन हमें देखने मिलता है मेनली डीप बर्न के केस में और ग्रेनुलेशन वुंड के केस में। अब आता है सर्जिकल ट्रीटमेंट। सर्जिकल ट्रीटमेंट बहुत तभी ज़रूरत पड़ती है जब जो पार्ट डैमेज हो चुका है उसको निकालना, और ये मेनली होता है नेक्रेक्टोमी और नेक्रोटोमी में, ऑटोग्राफ्टिंग, लिम्ब एम्पुटेशन और रिकंस्ट्रक्टिंग सर्जरी में। नेक्रेक्टोमी का मतलब होता है जो नेक्रोटिक पार्ट है उसको निकाल देना। नेक्रोटोमी मतलब होता है कि जो पोर्शन डैमेज है उसको हटा ही देना, और ऑटोग्राफ्टिंग का मतलब होता है उस पोर्शन को थ्रू अलग टिश्यू से ऐड करके ग्राफ्ट करना, और लिम्ब एम्पुटेशन मतलब होता है उस पूरे पोर्शन को ही निकाल देना काट के, और रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी मतलब उसके बाद जो पोर्शन डैमेज हुआ है उसको निकाल के उसको रिकंस्ट्रक्शन रिकंस्ट्रक्ट करते हैं उस पोर्शन को। अब आते हैं general principles of treatment and resuscitation. इसमें सिंपल सा मतलब ये होता है कि ये एक तरीके का प्री हॉस्पिटल स्टेज है। इसमें क्या होता है कि हमें ड्रेसिंग करना पड़ता है जो पोर्शन डैमेज हुआ है, जो पोर्शन बर्न के रेंज में आया हुआ है, और प्रॉपर रेस्ट प्रोवाइड करना होता है। जो पोर्शन डैमेज हुआ है उसको मूवमेंट नहीं करना है। उसके बाद एनाल्जेसिक्स हम प्रोवाइड करते हैं अलॉन्ग विथ एंटी हिस्टामाइंस, और जो पोर्शन डैमेज हुआ है उसमें हम कूलिंग एजेंट प्रोवाइड करते हैं अलॉन्ग विथ उस पोर्शन को हम प्लाज्मा जो लॉस हो चुका है, जो ब्लड लॉस हुआ है उसको ब्लड फुलफिल करवाते हैं। और इसमें एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि जो पेरेंटल इंट्रोडक्शन ऑफ लिक्विड, हम इंजेक्शन के थ्रू लिक्विड प्रोवाइड करते हैं। और लेटर ऑन इन हॉस्पिटल, जब हॉस्पिटल में पेशेंट पहुंच जाता है तो वहाँ हम एंटी शॉक वार्ड में उसको एडमिट करवाते हैं। अब आता है मेन टास्क। मेन टास्क ये होता है कि जो ब्लड हीमोडायनेमिक पैरामीटर होता है उसको रिस्टोर कराना, ब्लड लॉस है उसको फुलफिल कराना और फ्लूइड लॉस को रिकवर करना। और पहला पॉइंट आता है इसमें कि जो एनाल्जेसिक्स है, पेन किलर है, वो देना सिंपल सा। दूसरा आता है एंटीहिस्टामाइंस और बहुत सारे जो ड्रग्स होते हैं फेनिटेनिलिन और ड्रोपेरिडोल, ये हमें देते हैं, हम देते हैं पेशेंट को। उसके बाद आता है कि जो हार्ट एक्टिविटी है उसको इम्प्रूव करवाना कार्डियक ग्लाइकोसाइड के थ्रू। उसके बाद माइक्रो सर्कुलेशन को भी इम्प्रूव कराना बहुत ज़रूरी है। अब आते हैं पांचवा पॉइंट आता है कि एप्लीकेशन ऑफ the hydrocortisone. ये भी इम्पॉर्टेंट है कि हमें हाइड्रोकॉर्टिसोन देना होता है पेशेंट को ड्यूरिंग दी जब वो शॉक कंडीशन में हो, और 125 टू 250 mg देना होता है। उसके बाद ये होता है कि ऑक्सीजन इनहेलेशन भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो हमें प्रोवाइड करना होता है, और जो किडनी फंक्शन है उसको नॉर्मलाइज करना बहुत ज़रूरी होता है। इन्फ्यूजन ट्रांसफ्यूजन ट्रीटमेंट, इसमें क्या होता है कि जो होल ब्लड है R B C, W B C, platelet सब हम वापस प्रोवाइड करते हैं पेशेंट को, और जो ब्लड प्लाज्मा है उसको भी हम प्रॉपरली प्रोवाइड करवाते हैं, और जो हमारा हीमोडायनेमिक पैरामीटर्स है उसको हम फुलफिल कराते हैं।
Not only the hemodynamic parameter but also हम वाटर बेस या एसिड बेस्ड सॉल्यूशन या वाटर सॉल्ट सॉल्यूशन को भी हम फुलफिल कराते हैं अलॉन्ग विद डिटॉक्सिफिकेशन एक्शन के साथ। और हम ये भी देते हैं कि ड्रग्स ऑफ डिटॉक्सिफिकेशन एक्शन, वो ड्रग्स जो डिटॉक्सीफाई करता है, ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। So thank you so much guys for your attention, and if you get any benefit from this, so please hit the like button and subscribe my channel. Thank you so much guys.